आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given an electromagnetic wave of wavelength lambda is incident on photosensitive surface of negligible work function. If m mass of uh, is of photoelectron emitted from the surface has de Broglie wavelength lambda d, then question में क्या कह रहा है कि हमारे पास कोई इस तरह से मान लेते हैं मेटल सरफेस थी जिसका work function हमें नेग्लेक्सिबल रखना है, ऑलमोस्ट work function हमारा क्या है, जीरो है। इट मीन्स कि इस पे कोई भी हमारे पास अगर फोटोन गिरेगा, अगर work function हमारा नेग्लेक्सिबल है तो मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास इस पे कोई इंसिडेंट फोटोन था जिसकी जो एनर्जी थी ई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा हमारे पास, देखो H C by lambda. Question में क्या गिवन है, जो इंसिडेंट फोटोन है उसकी जो वेवलेंथ है हमें देखो गिवन है lambda, तो उसकी एनर्जी कितनी हो जाएगी एच सी बाई lambda, इस पे आके गिरेगा। work function जीरो है, इट मीन्स क्या करेगा, यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन होगा इस मेटल सरफेस से उसको इजेक्ट करेगा। यहाँ पे मान लेते हैं हमारे पास इलेक्ट्रॉन था, इस पे आके इस तरह से फोटोन गिरा जिसकी एनर्जी कितनी थी एच सी बाई lambda. अब देखेगा कि ये एनर्जी हमारा work function से ज़्यादा है या कम। अब work function तो नेग्लिजिबल है, इट मीन्स बिना कुछ सोचे यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ आ जाएगा। अब हमें पता है कि जो भी इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ आता है वो उसकी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है, क्या होता है अगर यहाँ पे देखो, जो ये इंसिडेंट लाइट थी दो पार्ट में जाती थी। फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन जो हम लिखते हैं, incident light, incident of any light जब किसी मेटल सरफेस पे गिरती है तो दो पार्ट में डिवाइड होती है। एक तो क्या होता है work function phi plus kinetic energy max में, कि इलेक्ट्रॉन हमारा किस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से बाहर की तरफ आ रहा होगा। तो अगर हम कहें इस सिस्टम में हमें फाई तो नेग्लिजिबल रखना है, इट मीन्स फाई को हटा ही देते हो, तो जितनी भी टोटल एनर्जी थी वो हमारा काइनेटिक एनर्जी के रूप में चली जाएगी, इलेक्ट्रॉन को प्रोवाइड हो जाएगी। इट मीन्स अगर हम कहें टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट यहाँ से एनर्जी आया इस फोटोन की, तो यहाँ पे क्या होगा, वो सारी की सारी एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी में मिल जाएगी, काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड करेगा, और जिससे इलेक्ट्रॉन हमारा देखो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से बाहर की तरफ आएगा। ठीक, अब यहाँ पे अगर काइनेटिक एनर्जी की बात करो तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला कितना होता है हमारे पास, एम इंटू वी। ठीक, अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन में कह रहा है कि ejected with a de Broglie wavelength of lambda d. अगर de Broglie wavelength की बात करो तो de Broglie wavelength lambda d equals to क्या होता है हमारे पास, एच बाई पी। ठीक, पी क्या होता है, मोमेंटम। अब जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है उसके पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी थी तो उसका मोमेंटम हम कैलकुलेट कर सकते थे। और यहाँ पे एक चीज़ गलत लिखा है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला होगा हाफ एम वी मैक्स का स्क्वायर। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे मैक्सिमम हटा ही देते हैं क्योंकि जो भी हमारे पास एनर्जी होगी उस इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड करेगी और उस काइनेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रॉन हमारा क्या होगा, बाहर की तरफ निकल जाएगा। ठीक, तो इसका मैक्सिमम लिखने का कोई मतलब ही नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम कहें lambda पी की वैल्यू यहाँ पे पुट करो तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास lambda d equals to H by mass into velocity, क्योंकि यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन अगर काइनेटिक एनर्जी उसके पास थी तो कुछ न कुछ उसकी वेलोसिटी रहेगी, उसकी वेलोसिटी हमने v मान रखा है तो उसका जो मोमेंटम हो जाएगा m इंटू we हो जाएगा। क्लियर हो गया। अगर यहाँ से v की वैल्यू कैलकुलेट करो तो v इक्वल्स टू कितना हो जाएगा हमारे पास, h डिवाइडेड बाई m into lambda d. Basic सी बात थी, यहाँ पे दो चीज़ें लग रही थी। एक तो यहाँ पे de-Broglie wavelength का कॉन्सेप्ट था। De-Broglie wavelength कितना होता है, एच बाई पी। पी क्या होता है, momentum of a charge particle, कि किस मोमेंटम से मूव कर रहा था। अब मोमेंटम किसका होगा, जब ये हमारा इंसिडेंट लाइट इस पे इलेक्ट्रॉन पे गिरी तो इसकी जितनी भी एनर्जी थी उसको काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड करेगी। अब इसकी काइनेटिक एनर्जी की वजह से मोशन करेगा, जिसकी वजह से उसके पास वेलोसिटी आ जाएगा, मोशन आ जाएगा। अगर वेलोसिटी होगा तो उसका मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी हो जाएगा। मास क्या होगा, इस जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल रहा था उसका मास हो जाएगा इंटू वेलोसिटी। अच्छा, वेलोसिटी किसकी वजह से आएगी, क्योंकि इसके पास काइनेटिक एनर्जी थी, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, वैल्यू पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी होगा, काइनेटिक एनर्जी किसके इक्वल हो जाएगा हमारे पास, incident energy of a photon, क्योंकि work function तो हमारे पास जीरो था। तो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू अगर कैलकुलेट करो आ जाएगा हमारे पास हाफ एम वी की जगह पे पुट कर दो h by m lambda d का स्क्वायर, ये आ गया हमारे पास। अच्छा, ये जितनी भी काइनेटिक एनर्जी थी ये किसके इक्वल हो जाएगा हमारे पास, इंसिडेंट एनर्जी जो फोटोन की थी उसके इक्वल हो जाएगा, क्योंकि work function हमारा जीरो था, ठीक। ये work function हमारा ऑलमोस्ट जीरो था, नेग्लिजिबल था। तो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। देखो हमें क्या फाइंड आउट करना था यहाँ से, ई की जगह पे हम लिख सकते हैं एच सी बाई lambda, इसको यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं E H C by lambda equals to, ये पूरा टर्म आ जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा half m h square divided by m square lambda d का होल स्क्वायर, ठीक है। हमने यहाँ पे इसको स्क्वायर को खोल दिया। H C by lambda, H C by lambda क्या थी हमारे पास, जो इंसिडेंट एनर्जी थी फोटोन की, उसकी एनर्जी थी, क्योंकि उसका जो wavelength गिवन था lambda, अगर wavelength गिवन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऑफ wavelength ये हमें गिवन है, तो यहाँ से देखो अगर wavelength गिवन था तो उसकी एनर्जी कितनी हो जाती है, एच सी बाई lambda किसके इक्वल हो जाती है हमारे पास, kinetic energy of ejected electron, और kinetic energy of ejected electron हमें ये मिल जाएगा half m v square. V कैसे हमने निकाला, क्योंकि हमें जो इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन था उसका de-Broglie wavelength गिवन था lambda_d, उसका हमें वेलोसिटी पता था, यहाँ से हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक। सॉल्व करते हैं यहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना था, lambda की वैल्यू। तो यहाँ तक आ जाएगा h c by lambda equals to, यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास, देखो m h square divided by m square lambda d square, ठीक। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास m square lambda d square, और यहाँ पे वन बाई टू बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो क्या कैंसिल होगा, एक एच से एच कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से देखो एक एम से एम कैंसिल हो जाएगा। हमें क्या फाइंड आउट करना था, lambda की वैल्यू, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो lambda इक्वल्स टू कितना आ जाएगा हमारे पास, देखो टू एम lambda_d का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे एक एम बचेगा, ये टू है, इधर जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो टू एम lambda_d का होल स्क्वायर इंटू सी, क्योंकि यहाँ पे एक सी बचा हुआ था, डिवाइडेड बाई यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास, देखो एच, ठीक। ये आ गया हमारे पास lambda की वैल्यू। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, ये क्या हो जाएगा हमारे पास, देखो सिंप्लीफाई करो, two m c divided by h, ये पूरा इधर आ जाएगा, ये हमारे पास टू एम था, यहाँ पे सी था, और यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास lambda_d का होल स्क्वायर। lambda_d क्या था, de Broglie wavelength of ejected electron जो मेटल सरफेस से निकला था। lambda क्या था, उस पे जो एनर्जी इंसिडेंट हुई थी सो दैट की इलेक्ट्रॉन हमारा निकलता, उसकी wavelength थी। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, two m c divided by h into lambda_d का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे देखो हमारे पास two m c divided by h into lambda_d का whole square, it means option number one is the right answer of this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।